नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, रूस पाकिस्तान को BRICS संगठन में लाने जा रहा है। इसका ऐलान अब से कुछ ही घंटों पहले पाकिस्तान की सरकार ने किया कि हमने ऑफिशियल तौर पर BRICS में शामिल होने की एप्लीकेशन दे दी है। वहीं रूस की तरफ से रूस की सरकारी मीडिया रशियन टुडे ने भी इस बात की कंफर्मेशन दे दी है और रूस की सरकारी मीडिया जिस प्रकार से इसको लेकर खुशी मना रही है ना, उसे देखकर तो एक बार को चीन भी हैरान है, क्योंकि अगर पाकिस्तान BRICS में शामिल होता है तो इसका सबसे ज़्यादा फायदा मिलेगा चीन को, और इसीलिए चीन अब से कुछ महीने पहले हुई BRICS समिट में पाकिस्तान को इस संगठन में शामिल करवाना चाहता था, लेकिन क्योंकि उसे भारत के साथ-साथ रूस का सपोर्ट नहीं मिला, इसी वजह से पाकिस्तान का ये काम नहीं हो पाया था। लेकिन अब वही रूस अचानक से अपनी पूरी जान लगा रहा है पाकिस्तान को BRICS में लाने के लिए। अब आप कहोगे कि सबसे पहले तो ये बताओ कि इससे रूस का फायदा क्या है, तो देखिए फायदा कुछ नहीं है रूस का, लेकिन बात आ गई है रूस के ईगो पर। दरअसल जब अब से कुछ महीने पहले BRICS का समिट हुआ था तो उसमें सऊदी, यूएई जैसे देशों को BRICS में शामिल करवाने की सहमति दी गई थी। उन्हीं में से एक देश था अर्जेंटीना भी, लेकिन अब अर्जेंटीना के अंदर सरकार पलट चुकी है और नई सरकार नहीं चाहती BRICS में शामिल होना। और रूस को ये लगता है कि अर्जेंटीना की ये नई सरकार पूरी तरीके से अमेरिकी समर्थक है, जो कि है भी, और ये अमेरिका के कहने पर ही BRICS में शामिल नहीं हो रहे, और इसीलिए रूस को लगता है कि ये अमेरिका की साजिश है BRICS को तोड़ने की। ऐसे में रूस अमेरिका को मुंह तोड़ जवाब देना चाहता है और ये जवाब होगा पाकिस्तान। दरअसल ये लोग पाकिस्तान को इस संगठन में शामिल करवाकर पश्चिमी देशों को ये संदेश देना चाहते हैं कि अर्जेंटीना ना सही तो कोई और सही, हम पाकिस्तान को शामिल करवा लेंगे। हमारा BRICS इतना ज़्यादा प्रीमियम और इतना ज़्यादा पॉपुलर संगठन है कि इसमें सारी दुनिया शामिल होना चाहती है। एक दो देश के पीछे हटने से कुछ नहीं बिगड़ने वाला। लेकिन रूस की इस हठधर्मी में और अमेरिका के साथ इनकी लड़ाई में सबसे ज़्यादा नुकसान होने जा रहा है भारत का, क्योंकि अगर पाकिस्तान BRICS में शामिल होता है तो ये लोग एंटी इंडिया प्रोपेगेंडा में चाइना का साथ देंगे और पूरी पूरी कोशिश करेंगे कि जो टेररिज्म को लेकर BRICS में बात होती है उसमें भारत की ना चलने दी जाए। सबसे गंभीर बात, दरअसल BRICS का एक बैंक भी है, BRICS bank, उससे पाकिस्तान को अरबों डॉलर का लोन मिलेगा, नया कर्ज मिलेगा, और पाकिस्तान इसका कहाँ इस्तेमाल करेगा? दो जगह, एक अपनी सेना को और ताकतवर बनाने में और दूसरा टेररिज्म को बढ़ावा देने में। नए नए आतंकी पाले जाएंगे, नए नए संगठन बनाए जाएंगे भारत के खिलाफ और कश्मीर में अलगाववाद की भावना भड़काई जाएगी। लेकिन रूस को इन सब से कोई चिंता नहीं है, इनका एक ही मकसद है अपना ईगो सेटिस्फाई करना और साथ ही अमेरिका के साथ जो इनकी जुबानी जंग चल रही है उसमें नंबर वन आना। आपका सवाल होगा कि क्या भारत इसे होने से रोक सकता है? तो देखिए, चांस बहुत ही कम है। आप ऐसा मानिए कि 75 परसेंट चांस है कि पाकिस्तान ब्रिक्स में आ जाएगा, सिर्फ 25 परसेंट चांस ही है, क्योंकि जो तमाम बड़े सदस्य हैं ब्रिक्स के वो सब रूस और चीन के साथ हैं। भारत फिलहाल लगभग अकेला खड़ा है। लेकिन भारत अब भी ये पॉइंट ब्रिक्स की मीटिंग में रख सकता है कि ब्रिक्स की स्थापना हमने इसलिए की थी ताकि जो डेवलपिंग इकोनॉमीज हैं, जो बड़ी अर्थव्यवस्था हैं, वो एक साथ आएँ, व्यापार के जो अपने रिश्ते हैं उन्हें मजबूत करे और आने वाले समय में एक साथ विकसित हों। लेकिन पाकिस्तान जो कि एक टेररिस्ट कंट्री है, इनका कोई भविष्य नहीं है, इनकी कोई इकोनॉमी नहीं है, इनके पास कोई एसेट नहीं है जिससे कि ये ब्रिक्स देशों को फ़ायदा पहुंचा सके, तो ऐसे में ऐसे देश को ब्रिक्स में लाने का क्या औचित्य है? भारत ये मुद्दा उठा सकता है। लेकिन आप जानते ही हैं कि जिस संगठन में चीन जैसा देश हो वहां नैतिकता की बातें उठाना भैंस के आगे बीन बजाने के बराबर है। हालांकि अब देखने वाली बात यह है कि भारत यहाँ पर क्या चैलेंज सामने रखता है और किस प्रकार से पाकिस्तान को ब्रिक्स में जाने से रोकता है। मैं इस मुद्दे पर रेगुलरली आपको अपडेट देता रहूं।